इसमें कुछ हुआ नहीं दोस्तों, इसमें बस कपल्स है, GF BF है और बस कपल्स ही हैं, बाकी देखने वाला कुछ है नहीं। इसके बाद दोस्तों हम लोग जा रहे हैं sukha roja, जो कि 200 मीटर की दूरी पे है, और उसके बाद जाएंगे pilot baba.
यहाँ से दोस्तों ऑटो पकड़ के मैं निकल जाता हूँ sher shah सूरी के पिता हसन शाह सूरी के मकबरे पे। ये जो सामने आपको मकबरा दिख रहे हैं दोस्तों, ये अफगान शासक sher shah सूरी के पिता हसन शाह सूरी का मकबरा है। आप जैसे ही इस मकबरे में प्रवेश करेंगे आपको यहाँ भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा लगाया गया दो बोर्ड देखने को मिलता है दोस्तों, जिसमें लिखा था कि यह मकबरा संरक्षित है। लेकिन दोस्तों इस मकबरे की हालत देख के ऐसा नहीं लगता था कि ये ऐतिहासिक धरोहर को संरक्षित भी किया गया है, क्योंकि इसमें बकरियां ऐसे ही चल रही थी, चारों ओर इतना ज्यादा गंदगी था दोस्तों कि मैं बता नहीं सकता। लेकिन आप दोस्तों इसकी बनावट शैली को देखेंगे तो ये हूबहू sher shah सूरी के मकबरे के समान ही है दोस्तों। दोस्तों लगभग 500 सालों से यह मकबरा इतनी मजबूती से खड़ा है, लेकिन आधुनिक समय में सरकार को इस जगह का ध्यान देना चाहिए। इसमें सच में दोस्तों यहाँ की जो हालत है, मैं कभी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप अकेले इस जगह पे घूमने आए। यहाँ बस एक चीज अच्छा था, जो मेन मजार था वो लोहे के दरवाजों से सील किया गया था। ये इतना ज्यादा सुंदर मकबरे को ऐसे गंदे हालत में देख बहुत बुरा लग रहा था दोस्तों। मैं अब दोस्तों यहाँ से आगे बढ़ जाता हूँ pilot baba की ओर। आप देख लीजिए यहाँ का माहौल दोस्तों, दरवाजे के ऊपर बैठ के कुछ बच्चे जुआ खेल रहे थे। यहाँ पर तो कुछ लोग ऐसे भी थे जो नशा भी कर रहे थे। खैर दोस्तों यहाँ से मैं आगे बढ़ जाता हूँ और 20 मिनट के बाद हम पहुंच जाते हैं pilot baba, जहाँ पहुंचकर ये पता चलता है कि ये pilot baba की जो शिव भगवान की मूर्ति है ये पूरे बिहार में सबसे ऊंची मूर्ति है दोस्तों। इस जगह को दोस्तों pilot baba के आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। जैसे ही मैं इसके अंदर जाता हूँ मुझे माँ सरस्वती और माँ लक्ष्मी की मूर्ति दिखाई देती है। सामने एक बड़ा सा द्वार, बड़ी बड़ी मूर्तियां और हमारे प्यारे देश भारत के कुछ फ्रीडम फाइटर की भी मूर्तियां बनी हुई थी, जो ठीक एंट्री गेट पे था। दोस्तों इस जगह को सोमनाथ टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। ये बड़ा सा मंदिर सोमनाथ टेम्पल ही है दोस्तों। भगवान कृष्ण और बलराम जी के दर्शन कर मैं बढ़ जाता हूँ आगे इस सोमनाथ टेम्पल में जाने के लिए। लेकिन दोस्तों अफसोस दोस्तों यहाँ पे कैमरा और फोन अलाउ ही नहीं था, तो मैं बाहर से ही कुछ वीडियोस बना लेता हूँ। फिर दोस्तों आगे निकल जाता हूँ, जहाँ भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति और हमारे फ्रीडम फाइटर चंद्रशेखर आजाद की मूर्ति देखने को मिलता है। मैं दोस्तों वहां पे रुक के उनके ही स्टाइल में कुछ पिक्स लेने लगता हूँ और अब बाहर की ओर चल देता हूँ, क्योंकि मुझे अब ट्रेन भी पकड़नी थी दोस्तों।
हेलो गाइस, ये हमारे भाई हैं और इनको फुल सपोर्ट कीजिए आप लोग और लाइक कमेंट करते रहिए।
मंदिर से बाहर निकल मैं पहुंच जाता हूं फिर से सासाराम में रेलवे स्टेशन, जहां से नेक्स्ट कहां जाना है ये दोस्तों आप अगले वीडियो में जरूर देखिएगा। तब तक के लिए आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में अपनी राय जरूर बता दीजिए।